फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Irish writer James Joyce की एक शॉर्ट स्टोरी के बारे में जिसका नाम है Eveline. ये स्टोरी पहली बार पब्लिश हुई थी 1904 में एक जर्नल में जिसका नाम था Irish Homestead, लेकिन बाद में इसे 1914 में दोबारा पब्लिश किया James Joyce की शॉर्ट स्टोरी कलेक्शन में जिसका नाम था Dubliners. फ्रेंड्स, अगर बात करें स्टोरी की तो ये स्टोरी जो है ये एक टीनेजर लड़की के बारे में बताती है और इस लड़की का नाम है Eveline. ये Eveline अपने फैमिली को, अपने घर को छोड़कर जाना चाहती है अपने लवर के साथ, और क्या कुछ इस स्टोरी में वो फील करती है, किस तरह की बॉन्ड्स हैं, एक तरह से कह सकते हैं बंदिशें हैं जो उसे आगे बढ़ने से रोक रही हैं, किस तरह की फीलिंग्स हैं उसके मन में, इन सभी चीज़ों को यहाँ इस स्टोरी में James Joyce ने बताया है। फ्रेंड्स, James Joyce का पूरा नाम था जेम्स ऑगस्टाइन एलॉयसियस जॉयस। वो एक Irish novelist, short story writer, poet, teacher और लिटरेरी क्रिटिक थे। उनका जन्म हुआ था सेकेंड फरवरी 1882 में और उनकी डेथ हुई थी 13 जनवरी 1941 में। वो one of the most influential और इम्पॉर्टेंट राइटर्स माने जाते थे ट्वेंटियथ सेंचुरी के, और साथ ही उनकी फेमस वर्क्स में Ulysses, a portrait of the artist as a young man, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और इस स्टोरी को समझने की कोशिश करते हैं। फ्रेंड्स, इस स्टोरी की शुरुआत होती है और राइटर हमें बताते हैं एक यंग वुमेन के बारे में जिसका नाम है Eveline. ये जो Eveline है ये अपने घर में है और खिड़की के किनारे बैठी हुई है, रोड की तरफ देख रही है कि कितने सारे लोग हैं जो यूँ ही रोड पर जा रहे हैं अपने अपने कामों पर, और धीरे-धीरे वो अपने बचपन को याद करती है। उसे याद आता है कि किस तरह वो इस जगह के जितने भी छोटे बच्चे थे उनके साथ खेला कूदा करती थी। इसमें उसके दो भाई भी शामिल थे और किस तरह से यहाँ पर एक बड़ा सा ग्राउंड था, वहाँ सारे बच्चे खेला करते थे, लेकिन अब वो जो ग्राउंड है वो किसी ने ख़रीद लिया और वहाँ पर बड़े-बड़े कंक्रीट के घर बना दिए। साथ ही जो बच्चे थे वो भी बड़े हो गए हैं और अपने-अपने कामों में चले गए, कोई दूसरे शहर चले गए और यहाँ पर जो है कह सकते हैं जो चाइल्डहुड था वो पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है। ये जो Eveline है ये भी पहले बच्ची हुआ करती थी, लेकिन अब ये एक 19 ईयर ओल्ड वुमेन बनने को रेडी है। साथ ही फ्रेंड्स हमें बताया जाता है Eveline की फैमिली के बारे में। ये जो Eveline है इसके दो भाई थे, एक भाई का नाम था अर्नेस्ट और दूसरे भाई का नाम था हैरी।
ये अपने भाइयों की बहुत लाडली थी और साथ ही ये अपनी मदर की भी बहुत लाडली थी। इसके जो फादर थे ये थोड़े स्ट्रिक्ट थे, अपने बेटों को थोड़ा मारते भी थे, लेकिन उन्होंने कभी भी Eveline पर हाथ नहीं उठाया और Eveline को बहुत हद तक ये मानते भी थे। लेकिन समय के साथ सब कुछ बदल गया। Eveline की मदर की डेथ हो गई और साथ ही उसके बड़े भाई अर्नेस्ट की डेथ हो गई। तो फैमिली के दो मेंबर्स जो थे उनकी अचानक से डेथ हो गई और इसका बहुत ही बुरा असर रहा इस फैमिली पर। साथ ही जो दूसरा भाई था हैरी, वो भी चर्च डेकोरेटिंग बिजनेस में लग गया और इसलिए वो कभी-कभार ही घर आता था। वो घर पर पैसे ज़रूर भेजा करता था, फैमिली का ख्याल रखता था, लेकिन वो घर आता नहीं था जल्दी। इसलिए Eveline सिर्फ अपने फादर के साथ ही इस घर में रहती थी और उसे हमेशा डर लगा रहता था कि कहीं उसके फादर जो हैं वो उस पर हाथ ना उठा दें, क्योंकि अब उसके भाई यहाँ नहीं रहते तो कहीं उसके फादर जो हैं गुस्से में उसे ही ना मार बैठें। साथ ही ये जो Eveline है ये एक छोटे से सेल्स जॉब में काम करती है, लेकिन इसका वहाँ पर बिल्कुल मन नहीं लगता। इसकी जो बॉस है इसे बड़ा परेशान करती है और इससे ठीक से बात नहीं करती। तो ओवरऑल हम कह सकते हैं कि Eveline की लाइफ जो है वो सही नहीं चल रही है। आगे हमें बताया जाता है कि Eveline जो है उसे एक लड़के से प्यार हो गया है जिसका नाम है फ्रैंक। ये जो फ्रैंक है ये एक सेलर था। इन दोनों की मुलाकात हुई थी यूँ ही रोड पर जब Eveline जा रही थी और ये दोस्ती धीरे-धीरे प्यार में बदल गई। ये अक्सर फ्रैंक के साथ यूँ ही घुमा फिरा करती थी और फ्रैंक इसे बहुत कुछ बताता था कि किस तरह इसने पूरी, उसने पूरी दुनिया को घूमा है, वहाँ पर ढेरों जगहों पर वो गया है और एक ब्यूनस एयर्स नाम की जगह पर फ्रैंक ने अपना घर बनाया है और वो शादी करना चाहता है Eveline से। वो चाहता है कि Eveline उससे शादी करे और फिर ये दोनों एज अ कपल वहाँ जा कर के रहें। आगे हमें ये भी बताया जाता है कि ये जो Eveline के फादर हैं इनकी फ्रैंक से झगड़े हो चुकी है, इन्हें फ्रैंक पसंद नहीं है और इन्होंने अपनी बेटी को भी मना करके रखा है कि वो भी फ्रैंक से ना मिले। तो अब ये जो लवर्स हैं ये दोनों सीक्रेट में मिलते हैं Eveline के फादर से छिप छिप कर, और इसीलिए Eveline जो है वो तंग आ चुकी है इन सभी चीज़ों से और उसने डिसाइड किया है कि वो फ्रैंक के साथ भाग जाएगी। अपने घर को छोड़कर वो फ्रैंक के साथ भाग जाएगी और ब्यूनस एयर्स में जाकर अपनी नई ज़िंदगी स्टार्ट करेगी। उसने दो लेटर्स लिखे हैं। पहला लेटर अपने भाई हैरी के लिए लिखा है और दूसरा लेटर अपने फादर के लिए लिखा है। उसने अपने हिस्से का सामान भी पैक कर लिया है और वो पूरी तरह से रेडी है अपना घर छोड़कर जाने को।
अब जब ये Eveline यूँ खिड़की के पास बैठी ये सब कुछ सोच ही रही है कि उसी समय उसे एक ऑर्गन बजाने वाले की आवाज़ सुनाई देती है। फ्रेंड्स, ऑर्गन एक म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट होता है, तो रोड पर कोई है जो ऑर्गन बजा रहा है और इसके बदले में लोग उसे पैसे दे देते हैं। तो उसे उस ऑर्गन बजाने वाले की धुन सुनकर वो दिन याद आया जब उसकी मदर की डेथ हुई थी। उस दिन भी ऐसे ही शाम का समय था और एक ऑर्गन बजाने वाला सड़क पर घूम रहा था। वो लगातार उनके घर के सामने यूं ही ऑर्गन बजाए जा रहा था और अंत में थक कर ये जो Eveline के फादर थे उन्होंने बाहर निकलकर उसे कुछ पैसे दिए और वहाँ से भेज दिया। साथ ही Eveline को याद आता है कि उस रात को उसने अपनी मदर को एक प्रॉमिस किया था। प्रॉमिस किया था कि उनके जाने के बाद वो उस घर का ख्याल रखेगी, अपने भाइयों का, अपने फादर का वो ख्याल रखेगी और तभी उसकी मदर जो थी उन्हें एक पीसफुल डेथ मिल सकी थी, क्योंकि उन्हें इस बात का विश्वास हो गया था कि उनकी बेटी उसकी फैमिली का ख्याल रखेगी। अब इस तरह से समय और बीतता है और फ्रैंक और Eveline जो हैं वो डॉक पर खड़े हैं। वो वहाँ से एक शिप लेंगे और फिर शिप से ब्यूनस एरेस चले जाएंगे। फ्रैंक उसे बता रहा है कि जर्नी कैसी होगी और वहाँ पहुंचकर वो क्या कुछ करेंगे, लेकिन Eveline अपने ही ख्यालों में खोई हुई है और उसे सब कुछ याद आ रहा है। उसका बचपन, उसका घर, उसकी माँ से किया उसका वादा, उसके फादर जो बचपन में उससे बहुत प्यार से बात करते थे, ये सब कुछ उसे याद आ रहा है और उसे लग रहा है कि क्या वो सही डिसीजन ले रही है यूँ फ्रैंक के साथ सब कुछ पीछे छोड़कर जाने का। उसी समय शिप आ जाती है और फ्रैंक जो है वो उसका हाथ पकड़कर उस शिप की ओर ले जाने लगता है, लेकिन वो अपना हाथ छुड़ाती है और वापस से डॉक पर भाग कर आ जाती है और उस शिप पर चढ़ने से मना कर देती है। फ्रैंक जो है वो उसकी तरफ देखता है, बहुत उदास होता है, लेकिन उसके चेहरे पर कोई इमोशन नहीं है और वो शिप जो है आगे बढ़ जाती है उसके लवर को लेकर। यहाँ पर फ्रेंड्स ये स्टोरी ख़त्म होती है और फ्रेंड्स ये जो स्टोरी है ये इसलिए भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर रही है क्योंकि ये एक सर्कुलर जर्नी को दिखाती है, यानी कैरेक्टर जहाँ से शुरू हुई थी, जहाँ से कैरेक्टर की स्टोरी शुरू हुई थी, सब कुछ घूम कर वापस से वहीं आ गया। Eveline जो कि अकेली थी, उदास थी, अपनी फैमिली के साथ थी, उसे खुशी मिली, एक मौका मिला, लेकिन उसने उसे रिजेक्ट कर दिया और अब वापस से वो वहीं पहुंच गई है अपने घर में अकेली, बिना किसी लवर के। तो फ्रेंड्स ये थी James Joyce की स्टोरी Eveline. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करिए।